Hi friends, welcome back to my YouTube channel KRISH Computer Tips and Tricks.
तो आज के इस वीडियो में हमारे पास एक पीसी है और हम उसको फॉर्मेट करने जा रहे थे अपने बूटेबल पेन ड्राइव से। तो जब हमने बूटेबल पेन ड्राइव को इंसर्ट किया और इंस्टॉलिंग प्रोसेस को कंप्लीट करते हुए डिस्क सिलेक्शन में गए हम, तो हमें एक एरर मैसेज शो हुआ, Windows setup, Windows can not be installed to this hard disk space, the partition contains one or more dynamic volumes that are not supported for installation. और हम अपने इंस्टॉलेशन प्रोसेस को जो है कंप्लीट नहीं कर पाए। तो आज के इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि आप विंडो इंस्टॉलिंग के समय जब आपको ऐसा कोई एरर मैसेज शो होता है तो आप इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। मैं आप लोगों को लाइव दिखा दूं कि यह एरर मैसेज कैसे आता है। तो हमने अपनी पेन ड्राइव को अपने कंप्यूटर में इंसर्ट किया और इंस्टॉलिंग प्रोसेस को कंप्लीट करते हुए हम डिस्क सिलेक्शन में पहुंच गए हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारी तीन जो हार्ड डिस्क partition बने हुए हैं, उनमें एक सबसे पहला जो है वह सिस्टम रिजर्व है और दो जो हमारे पार्टीशन है dynamic. हमें एरर मैसेज इसलिए शो हो रहा था क्योंकि हमारा जो डिस्क partition टाइप है वह dynamic हो चुका है। हमको इसको प्राइमरी में कन्वर्ट करना होगा। प्राइमरी में कन्वर्ट करने से पहले मैं आपको दिखा दूं यह एरर मैसेज कैसे शो होता है। तो हम किसी भी न्यू वॉल्यूम जो partition फोर है हम इसको सिलेक्ट कर रहे हैं तो आपको एक एरर मैसेज यहाँ बॉटम में शो होता हुआ दिखाई देगा, window can not be install on drive zero partition four show. के बाद जब हम इस पर क्लिक करेंगे एक बार तो हमें इसकी डिटेल जो है वह शो हो जाएगी। तो देखिए जो डिटेल है हमारी वह लिख कर आ चुकी है, यहाँ स्क्रीन पर फेस हो रही है ड्रॉप डाउन मेनू में, Windows can not be installed to this hard disk space, the partition contains one or more dynamic volume that are not supported for installation. और यहाँ से हम आगे की जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है उसको कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं। तो इस एरर को आज हम फिक्स करेंगे इस वीडियो में। तो इस एरर को फिक्स करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है शिफ्ट और एफ टेन बटन को, जिससे कि आपके पीसी में कमांड प्रॉम्प्ट विंडो ओपन हो जाएगी। और यहाँ आपको सबसे पहला कमांड जो है लिखना है डिस्क पार्ट लिखकर आप जैसे एंटर करेंगे आपके सामने दूसरा कमांड आपको टाइप करना है जो डिस्क पार्ट ओपन हो चुका है। उसके बाद आपको लिखना है सेल डिस्क जीरो, जिससे कि हमारी डिस्क जीरो है वह सेलेक्ट हो जाए। तो यहाँ हमें एक मैसेज भी मिल चुका है, disk zero is now the selected disk. उसके बाद आपको लिखना है लिस्ट डिस्क, जिससे कि जितने भी हमारी पीसी में कनेक्टेड डिस्क ड्राइव है वो शो हो जाएंगे यहाँ पर। तो आप देख रहे हैं disk zero online nine three one G B, जो कि हमारी वन टी बी की हार्ड डिस्क डिटेक्ट हो रही है यहाँ पर। और हमारी जो डिस्क जीरो है वह सेलेक्ट भी हो चुकी है। तो आप जब हमारी डिस्क जीरो सेलेक्ट हो चुकी है तो हमें इसको क्लीन करना पड़ेगा। क्लीन करने के लिए हम क्लीन फंक्शन को टाइप करेंगे। तो यहाँ पर हम क्लीन कमांड टाइप करते हैं। तो क्लीन कमांड टाइप करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपके हार्ड डिस्क में जितना भी डेटा है वह सारा डिलीट हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पर क्लीन टाइप करते हैं। तो क्लीन टाइप हम जैसे करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे, थोड़ी देर में प्रोसेस होगा और हमारी जो हार्ड डिस्क है क्लीन हो जाएगी। तो आप यहाँ पर मैसेज देख रहे हैं disk part cleaning the disk. इसके बाद आपको जो अपना कमांड प्रॉम्प्ट विंडो है इसको क्लोज कर देना है और उसके बाद आपका जो विंडोज सेटअप है उसको एक बार रिफ्रेश कर देना है। तो रिफ्रेश करने के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर जो हमारे तीन पार्टीशन थे वो डिलीट हो चुके हैं। हमें एक ही ड्राइव दिख रही है, ड्राइव जीरो अनलॉकेटेड स्पेस। तो आपको यहाँ पर आप चाहें तो मल्टीपल ड्राइव्स बना सकते हैं। हम यहाँ पर एक ही ड्राइव बना ले रहे हैं। तो न्यू पर क्लिक करेंगे और अप्लाई पर क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने दो ड्राइव्स बनकर आ जाएंगी। एक जो है सिस्टम रिजर्व की बन जाएगी जो पाँच सौ उनचास एम बी की है और एक हमारी नौ सौ इकतीस जी बी की प्राइमरी पार्टीशन बन चुकी है। तो हम इसी में अपने विंडोज़ को इंस्टॉल करेंगे। तो हम अपने प्राइमरी पार्टीशन को सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। हमारा जो installing Windows प्रोसेस है वह शुरू हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं कि कैसे हमने इस एरर को फिक्स किया आज के इस वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching this video and I will see you next time.